मुंबई में हुए 26-11 आतंकी हमले को 10 साल हो गए हैं लेकिन कुछ सवालों के जवाब आज भी गुम है इस हमले में देश के कुछ बहादुर पुलिस अफसर की जान चली गई थी देखें कि कैसे हमत करकरे और उनके साथियों ने अपनी जान पर खेल कर नागरिकों की रक्षा की मुंबई में हुए आतंकी हमले को 10 साल हो गए हैं इस आतंकी हमले में 166 लोगों की मौत हो गई थी और सैक्रोज जख्मी हुए थे साथी 18 पुलिस कर्मी भी शहीद हुए लेकिन शहीद हुए पुलिस कर्मियों में से कुछ की मौत को लेकर आज भी सवाल उठते हैं जिसमें सबसे प्रमुक नाम ATS के पूर्व प्रमुक हेमंत करकरे का है क्या करकरे की हत्या एक साजिश भी हो सकती है? साल 2009 में महराश्र के पूर्व आईजी SM मुश्रीफ ने अपनी किताब हू किल्ट करकरे में महराश्र के पूर्व ATS प्रमुक केपी रगुवन्शी पर आरोप लगाया था कि 26 नमंबर को केपी रगुवन्शी मौके पर मौझूद थे और उन्होंने हेमन करकरे को दो आतंकवादियों के स्थान के बारे में गलत जानकारी दी जिसके बाद वे पहुँचे तभी एक सुनसान जगह पर उनके पुलिस वहन पर आतंकवादियों ने चुपकर हमला बोल दिया था इस हमले में करकरे के अलावा पुलिस आयुक्त अशोक काम्टे और एंकाउंटर विशेशग्य विजय सालसकर शहीद हो गए थे समय समय पर राजनीतिक पार्टियों ने भी इस पर सवाल उठाए हैं और मामले को माले गाउं ब्लास और उसके बाद होने वाली गिरफ्तारियों से भी जोड़ कर देखा जाता रहा है अंकुश चॉबे की रिपोर्ट गो नियूस